Hello everyone, welcome to Investographer. मेरा नाम है अंकित एंड वीडियो शुरू करने से पहले जल्दी से लाइक का बटन दबा दो एंड कमेंट सेक्शन के अंदर वी आर द इन्वेस्टोग्राफर्स लिख दो। इससे हमको मोटिवेशन मिलता है एंड चैनल की ग्रोथ में काफ़ी ज़्यादा हेल्प हो जाती है। अब बेसिकली आज के वीडियो में हम एक स्ट्रैटेजी डिस्कस करने वाले हैं जिसका नाम है गोल्डन क्रॉसओवर। नाम तो काफ़ी सारे लोगों ने सुना होगा, बट इसको एग्जैक्टली यूज़ कैसे किया जाता है एंड इसका बेस्ट यूज़ केस क्या होता है वो आज हम डिस्कस करने वाले हैं। तो जनरली ये स्ट्रैटेजी बहुत ज़्यादा हेल्पफुल हो जाती है जब आपको किसी स्टॉक के अंदर या ओवरऑल मार्केट के अंदर एक अच्छा खासा डाउन ट्रेंड देखने को मिलता है। तो बेसिकली जब मार्केट के अंदर एक अच्छा खासा डाउन ट्रेंड आता है तो होता क्या है, आपका जो 200 डे मूविंग एवरेज होता है स्टॉक का प्राइस और जनरली जो स्टॉक का 50 ईएमए होता है वो प्राइस के नीचे और 200 ईएमए के नीचे आ जाता है। तो ऐसे के अंदर आपके लिए बेनिफिशियल क्या हो जाता है कि जब वापस से रिकवरी मार्केट में आना स्टार्ट होती है या वापस से जब मार्केट के अंदर रिवर्सल आना स्टार्ट होता है तो बेसिकली आप 50 ईएमए और 200 ईएमए का जो है वो ट्रैक कर सकते हो। एंड जब भी आपका 200 का मूविंग एवरेज 50 मूविंग एवरेज के ऊपर चल रहा होता है उस टाइम पे बेसिकली आपका स्टॉक के अंदर डाउन ट्रेंड चल रहा होता है। <clears throat> बट जैसे ही आप देखते हो कि 200 जो मूविंग एवरेज है उसके ऊपर 50 डे मूविंग एवरेज क्रॉस करके उसको क्रॉसओवर आपको देखने को मिलता है, तो वो एक काफ़ी अच्छा इंडिकेशन होता है, काफ़ी अच्छा एक इनिशियल इंडिकेशन होता है कि अब आपका स्टॉक वापस से अप ट्रेंड की तरफ आता हुआ दिख रहा है एंड आपको आने वाले कुछ महीनों के अंदर स्टॉक के अंदर एक अच्छा अप ट्रेंड देखने को मिल सकता है। तो बेसिकली अगर हम देखें तो आज मैं आपके साथ एक ऐप शेयर करने वाला हूं जिसका नाम है Edelweiss mobile trader app. Edelweiss mobile trader app का सबसे बढ़िया अगर हम बेनिफिट की बात करें तो सबसे बढ़िया बेनिफिट जो इस ऐप के अंदर आपको देखने को मिलता है कि बिना लॉगिन किए या बिना अकाउंट खोले आप सारे के सारे ऐप के फीचर्स को यूज़ कर सकते हो। बेसिकली ऐप के अंदर जो आपको इतने सारे बढ़िया स्क्रीनर्स देखने को मिलते हैं, आज हम पर्सनली इसके अंदर गोल्डन क्रॉसओवर का जो स्क्रीनर है उसको हम स्टडी करने वाले हैं, उसको हम डिस्कस करने वाले हैं। इसके अलावा आपको बहुत सारे इसमें स्क्रीनर देखने को मिलते हैं, positive breakout, death crossover, overbought stocks, oversold stocks, काफ़ी सारे आपको पर्सनली अगर आप कोई दूसरी स्ट्रैटेजी भी फॉलो करते हो तो उसके अंदर भी आपको काफ़ी बढ़िया स्क्रीनर्स इसमें देखने को मिल जाएंगे। साथ ही साथ अगर हम देखें इस ऐप के अंदर आपको कुछ और बढ़िया फीचर्स देखने को मिलते हैं, जैसे कि आपको न्यूज़ का फीचर इसमें देखने को मिलता है, जो पर्सनली मैं इस ऐप के अंदर काफ़ी ज़्यादा यूज़ करता हूँ और इसको ट्रैक करता हूँ। तो होता क्या है कि जो भी न्यूज़ मार्केट के अंदर आती है वो इमीडिएटली आपको यहाँ पे जल्दी से देखने को मिलती है, इमीडिएटली आपको लाइव अपडेट मिल जाता है एंड उससे आपका मार्केट में ओवरऑल न्यूज़ क्या आ रही है, मार्केट में मैक्रो बेसिस पे क्या व्यू चल रहा है, उसको आप स्टडी कर सकते हो एंड उसके ऊपर अपना व्यू बना सकते हो। तो यहाँ पे अगर हम देखें तो आप देख सकते हो आपको लेटेस्ट जो न्यूज़ होती है, लेटेस्ट जो रिजल्ट्स होते हैं, जो डेटा आता है मार्केट में लेटेस्ट, वो सब आपको यहाँ पे बढ़िया तरीके से देखने को मिलता है। तो इसके अंदर लाइट और इलीट प्लान मिलते हैं, आप अपने यूज़ के हिसाब से यूज़ कर सकते हो। एंड अगर आप नीचे दिए हुए लिंक के थ्रू एक बार जाकर के देख सकते हो कि कितने बढ़िया तरीके से आपको इसमें ब्रोकरेज प्लान देखने को मिलते हैं। जो ओवरऑल ब्रोकरेज प्लान है अगर आप देखोगे तो इंडस्ट्री के कंपैरिजन में आपको काफ़ी सस्ते लेवल पर ब्रोकरेज यहाँ पे देखने को मिलेगी। तो अगर आप यूज़ करना चाहो तो डेफिनेटली आप नीचे दी गई लिंक से ज्वाइन कर सकते हो एंड उनके ब्रोकरेज प्लान को देख सकते हो। इसी के साथ अगर हम लोग वापस आ जाते हैं अपनी स्टडी के ऊपर, तो गोल्डन क्रॉसओवर की जो स्टडी है, अगर आप सिर्फ और सिर्फ गोल्डन क्रॉसओवर के स्क्रीनर के ऊपर क्लिक करते हो तो इसमें आप देख सकते हो कि जो अलग अलग आपको स्क्रीनर इसमें देखने को स्क्रीनर के जो रिजल्ट्स आपको यहाँ पे देखने को मिल रहे हैं। जैसे अगर आप देखो तो ट्वेंटी फिफ्थ फरवरी को जिंदल स्टील ने गोल्डन क्रॉसओवर दिया था। अगर हम इसको खोल के देखते हैं और अगर हम इसका चार्ट देखते हैं, एक बार हम एक काम करते हैं, इसका चार्ट देखते हैं, तो जिंदल स्टील का अगर हम यहाँ पे चार्ट देखें तो जल्दी से एक बार जिंदल स्टील का चार्ट खोलते हैं और देखते हैं कि किस तरीके से इसने अपना गोल्डन क्रॉसओवर दिया था। जिंदल स्टील का चार्ट अगर हम खोल रहे हैं यहाँ पे तो आप क्लियरली देख सकते हो ग्रीन कलर की जो है वो 50 EMA है, रेड कलर की 200 EMA है, जिसको आप यहाँ पे टेक्निकल स्टडीज वाले ऑप्शन में जाकर के अप्लाई कर सकते हो एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज को। तो यहाँ पे अगर हम देखें तो गोल्ड रिसेंटली आप देख सकते हो यहाँ पे गोल्डन क्रॉसओवर हमें आता हुआ दिखा था एंड उसके बाद काफ़ी बढ़िया से जिंदल स्टील ने हमें रैली भी दी है। इसके बाद अगर हम देखें तो जिंदल स्टील के अलावा अगर हम लोग दूसरे स्टॉक्स को देखते हैं जो रिसेंटली स्क्रीनर के अंदर आए हैं, तो क्योंकि रिसेंटली मार्केट हमें थोड़ा फॉल होता दिखा तो इस टाइम पे थोड़े से हमें कम रिजल्ट्स यहाँ पे देखने को मिल रहे हैं। बट बायोकॉन आप देख सकते हो रिसेंटली उसने गोल्डन क्रॉसओवर दिया था। इसके अलावा आप थोड़े से एग्जांपल्स हम लोग डिस्कस करते हैं जिनके अंदर हमें पिछले कुछ महीनों के अंदर गोल्डन क्रॉसओवर आता हुआ दिखा एंड देखते हैं किस तरीके से उन्होंने उसके बाद हमें परफॉर्म करके दिखाया। तो सबसे पहले एग्जांपल हम लोग ले लेते हैं टाटा स्टील, क्योंकि ये जब इसमें गोल्डन क्रॉसओवर हो रहा था उस टाइम पे पर्सनली हम लोगों ने भी इसमें बाइंग करी थी एंड काफ़ी बढ़िया रिटर्न्स उसके बाद हमें देखने को मिले हैं। तो अगर हम इसका चार्ट खोल करके इस टाइम पे देखते हैं तो आप देख सकते हो कि टाटा स्टील का अगर आप चार्ट देखो तो इसने काफ़ी समय पहले गोल्डन क्रॉसओवर दिया था। अगर हम इसके चार्ट में जाकर के देखें तो ऑलमोस्ट आप देख सकते हो कि इसने इस वाले जोन के अंदर गोल्डन क्रॉसओवर अपना दिया था, ऑलमोस्ट इस वाले जोन के अंदर, यानी कि 2020 के अंदर इसने अपना गोल्डन क्रॉसओवर आपको यहाँ पे दिया था। यहाँ पे अगर हम देखें तो गोल्डन क्रॉसओवर 19 अगस्त 2020 के आसपास हमें देखने को मिला था। तो दो चीज़ें जो मैं सजेस्ट करूंगा कि गोल्डन क्रॉसओवर अगर आप फॉलो करते हो तो बहुत इंपॉर्टेंट हो जाती है। सबसे पहली चीज़ आपके लिए जो इंपॉर्टेंट होती है वो होती है कि आप वॉल्यूम्स को स्टॉक के अंदर ट्रैक करो। तो अगर हम इस टाइम पे वॉल्यूम्स की बात करते हैं स्टॉक के अंदर, तो अगर आप वॉल्यूम्स को ट्रैक करते हो तो आप देख सकते हो जब इसमें गोल्डन क्रॉसओवर हमें यहाँ पे देखने को मिला था उस टाइम पे अगर आप देखो तो उससे पहले वॉल्यूम्स कितने बढ़िया तरीके से हमें टाटा स्टील में आते हुए दिख रहे थे। तो ये एक इंडिकेशन हो जाता है कि जो आपका ब्रेकआउट है या फिर जो आपके आने वाले कुछ महीनों के अंदर रिटर्न्स हैं वो काफ़ी बढ़िया आपको देखने को मिल सकते हैं, क्योंकि बड़े प्लेयर्स, बड़े इंस्टीट्यूशंस उस स्टॉक के अंदर पोजीशन उठाने के लिए देख रहे हैं। यहीं पे अगर हम देखें तो उसके बाद आप देख सकते हो ऑलमोस्ट ये जो सिग्नल हमें गोल्डन क्रॉसओवर का आया था वो ऑलमोस्ट 400 के प्राइस के आसपास आया था। एंड उसके बाद अगर हम लोग रिटर्न्स देखें तो ऑलमोस्ट आप अभी देख सकते हो करंटली जो टाटा स्टील का प्राइस चल रहा है ऑलमोस्ट 1200 चल रहा है एंड जो हाईएस्ट प्राइस इसका आपको देखने को मिला था ऑलमोस्ट 1500 प्लस भी देखने को मिला था। तो 400 से लेकर के आप देख सकते हो ऑलमोस्ट ये 4 टाइम्स का हमें इसमें रिटर्न देखने को मिला। तो कितनी बढ़िया तरीके से ये स्ट्रैटेजी काम करती है। टाटा स्टील के अलावा अगर हम दूसरे स्टॉक्स के अंदर चार्ट जाकर के देखें, जैसे हम एशियन पेंट का एग्जांपल देख लेते हैं कि एशियन पेंट में आ, क्योंकि स्टॉक फंडामेंटली अच्छा है, लॉन्ग टर्म के अंदर अप ट्रेंड में है, तो ऐसे स्टॉक्स को आप इस तरह की स्ट्रैटेजी के अंदर काफ़ी बढ़िया तरीके से यूज़ कर सकते हो। बहुत बढ़िया तरीके से आ, इस तरह के स्टॉक्स के अंदर ये स्ट्रैटेजी वर्क करती है।
तो अगर एशियन पेंट्स को हम लोग देखें तो एशियन पेंट्स का अगर आप गोल्डन क्रॉसओवर देखोगे तो ऑलमोस्ट आपको दिखेगा कुछ इस वाले जोन में, यानी कि जुलाई, जून जुलाई 2020 के आसपास गोल्डन क्रॉसओवर आपको आता हुआ दिखा था। एंड उसके बाद अगर आप देखो तो लगातार 50 ईएमए जो है 200 ईएमए के ऊपर ही रही है। तो एग्जिट करने के लिए आपको कोई भी इसने रीज़न नहीं दिया। अगर 50 ईएमए 200 ईएमए के वापस नीचे आ जाते हैं तो आप वहाँ पे एग्जिट करने के लिए देख सकते थे। वहीं पे अगर हम देखें तो लगातार स्टॉक के अंदर आपको कितने बढ़िया रिटर्न्स देखने को मिल रहे हैं एंड काफ़ी बढ़िया परफॉर्मेंस आपको स्टॉक के अंदर देखने को मिली है, जो कि अगेन क्योंकि ये स्टॉक एक अच्छा अप ट्रेंड वाला स्टॉक है, फंडामेंटली अच्छा है, तो ऐसे स्टॉक के अंदर अगर आपको गोल्डन क्रॉसओवर मिलता है तो आपकी रिटर्न्स भी ज़्यादा होंगे, प्लस आपकी फेल होने की प्रोबेबिलिटी बहुत कम हो जाती है, फेल होने के चांसेस आपके काफ़ी कम हो जाते हैं ऐसे ब्रेकआउट्स के अंदर। तो एशियन पेंट्स के अंदर जैसे हमने देखा कि काफ़ी बढ़िया परफॉर्मेंस हमें इसमें देखने को मिली। आईसीआईसीआई बैंक का अगर हम चार्ट जाकर के देखें, आईसीआईसीआई बैंक ने काफ़ी बढ़िया तरीके से फॉलो किया है गोल्डन क्रॉसओवर स्ट्रैटेजी को। आईसीआईसीआई बैंक की अगर हम बात करें तो इसमें आप देख सकते हो कि इसमें देखो काफ़ी लेट हुआ था गोल्डन क्रॉसओवर। ऑलमोस्ट अगर आप देखो तो नवंबर 2020 में गोल्डन क्रॉसओवर हुआ था, जबकि क्रैश हुआ था मार्च 2020 में, तो ऑलमोस्ट उसके बाद छः महीने से ज़्यादा लग गए गोल्डन क्रॉसओवर होने के लिए। बट उसके बाद अगर आप देखो तो इमीडिएटली अगर आप देखो गोल्डन क्रॉसओवर होने के बाद स्टॉक ने किस तरीके से हमें रैली दी है। ऑलमोस्ट इसका गोल्डन क्रॉसओवर हुआ था 400 के जोन के आसपास एंड करंटली अगर हम इसका प्राइस देखें आईसीआईसीआई बैंक का तो ऑलमोस्ट 750 एंड हाईएस्ट पॉइंट पे 800 प्लस गया था, यानी आपको 100% से ज़्यादा रिटर्न्स इस स्ट्रैटेजी के थ्रू मिलते अगर आप आईसीआईसीआई बैंक में गोल्डन क्रॉसओवर की स्ट्रैटेजी को अप्लाई करते हैं। इसके बाद अगर हम देख लेते हैं और एक एग्जांपल देख लेते हैं, लास्ट एग्जांपल, ताकि थोड़ा सा हमें आइडिया लगे कि अलग अलग स्टॉक्स में किस तरीके से ये स्ट्रैटेजी वर्क करती है। अब अगर आप टाटा मोटर्स को देखो तो आप देखो कि एशियन पेंट्स जैसे एक कंटिन्यूस अप ट्रेंड वाला स्टॉक है, आईसीआईसीआई बैंक एक कंटिन्यूस अप ट्रेंड वाला स्टॉक है, उसके कंपैरिजन में अगर आप टाटा मोटर्स को देखते हो तो ये कंटिन्यूस अप ट्रेंड वाला स्टॉक नहीं है। बेसिकली ये सडन मूवमेंट्स के अंदर काम करता है। जैसे फॉर एग्जांपल अगर आप यहाँ पे देखो टाटा मोटर्स के अंदर तो आपको दिखेगा कि सडनली इसने यहाँ पे 270 से लेकर के ऑलमोस्ट 500 यानी डबल हो गया ये, और उसके बाद फिर ये कंसोलिडेशन के अंदर चल रहा है। अगर यहाँ पे आप देखो इसका प्राइस मूवमेंट तो ऑलमोस्ट 150 के प्राइस से लेकर के 320 यानी ऑलमोस्ट ये डबल हुआ यहाँ पे एंड उसके बाद एक लंबा कंसोलिडेशन दिया। तो ये काइंड ऑफ आप कह सकते हो स्टेयर केस वाला आपका पैटर्न है, जिसमें एक बड़ा मूवमेंट आता है, फिर कंसोलिडेशन, फिर एक बड़ा मूवमेंट, फिर एक कंसोलिडेशन। तो ये काइंड ऑफ आपको उस तरीके का मूवमेंट देता है। अब अगर इसके अंदर हम लोग देखें तो गोल्डन क्रॉसओवर आया था, अगेन इसमें थोड़ा लेट आया था गोल्डन क्रॉसओवर, ऑलमोस्ट आप देख सकते हो सितंबर 2020 के आसपास गोल्डन क्रॉसओवर आपको आता हुआ दिखा था। तो वहाँ पे अगर आप देखो तो जो गोल्डन क्रॉसओवर हुआ था ऑलमोस्ट अगर आप प्राइस देखो तो 120 130 के प्राइस पे आपको यहाँ पे देखने को मिला था। अगेन थोड़े से अगर आप कंफर्मेशन चाहते हो तो आप फंडामेंटल स्टडी कर सकते हो, थोड़ा वॉल्यूम्स आप देख सकते हो, अगर आप ध्यान से देखो तो जब इसका गोल्डन क्रॉसओवर हुआ था उस वाले जोन में इसमें वॉल्यूम्स भी अच्छे उठ रहे थे। अगर आप यहाँ पे देखते हो तो आपको यहाँ पे वॉल्यूम्स भी अच्छे उठते हुए दिख रहे थे। इस वाले जोन के अंदर काफ़ी अच्छे अच्छे वॉल्यूम के आपको स्पाइक आते हुए दिख रहे थे। एंड उसके बाद जब इसमें कंफर्मेशन हुआ तो काफ़ी बढ़िया से रैली भी इसने दी थी। तो थोड़ा अगर आप फंडामेंटल स्टडी करो, अगर उस टाइम पे हम टाटा मोटर्स हम लोगों ने पर्सनली भी स्टडी किया था उस टाइम पे और हमने डिस्कस भी किया था कि फंडामेंटली कंपनी की अगर हम देखें सेल्स इंक्रीज होती हुई दिख रही थी उस टाइम पे, ग्राउंड पे कार्स टाटा मोटर्स की ज़्यादा आती हुई दिख रही थी, ईवी के अंदर टाटा मोटर्स काफ़ी ज़्यादा एडवांस्ड वर्क कर रहा था। तो ऐसे अगर आप फंडामेंटल्स के साथ अपने व्यू को कंबाइन करते हो और ऐसी स्ट्रेटेजी को यूज़ करते हो तो आपको सही टाइम पे एंट्री लेने के लिए हेल्प कर सकता है। एंड ऑलमोस्ट आप 125 के लेवल के आसपास इसमें एंट्री ले सकते थे। एंड उसके बाद अगर आप देख सकते हो तो हमें पता है कि ऑलमोस्ट ये स्टॉक हमें थ्री टू फोर टाइम्स वहाँ से रिटर्न देता हुआ दिख चुका है। तो इस तरीके से इस स्ट्रैटेजी को हम लोग यूज़ कर सकते हैं। अब जल्दी से चैट के अंदर मुझे बताओ, जल्दी से कमेंट सेक्शन में ये डालो कि आपको ये स्ट्रैटेजी कैसी लगी एंड क्या लॉन्ग टर्म ट्रेंड्स को पकड़ने के लिए ये स्ट्रैटेजी आपको हेल्पफुल लगी। एंड अगर आपने Edelweiss mobile trader app अभी तक डाउनलोड नहीं किया है तो जल्दी से लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, आप ऐप को डाउनलोड करिए। इसके स्क्रीनर्स इतने बढ़िया स्क्रीनर्स इसमें अवेलेबल हैं जो फ्री ऑफ कॉस्ट आप यूज़ कर सकते हो। एंड अगर आपको एक Demat account खोलना है तो डेफिनेटली आप इनका Demat account चेक कर सकते हो। कंपेयर टू इंडस्ट्री आपको काफ़ी लोअर ब्रोकरेज रेट्स यहाँ पे देखने को मिलेगी। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो जल्दी से लाइक का बटन दबाओ, चैनल को सब्सक्राइब करो। Thank you.